कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थी जिनका 5 फरवरी के दिन पेपर है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आज अपन क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। ठीक है, विश्वास रखिएगा, बढ़िया से आप तो कंप्लीट करो, इन बच्चों की तरह आपकी भी परसेंटेज बनेगी। कोई रियल पेपर नहीं मिलने वाला बेटा किसी को भी, है ना, सभी चीजें आ, आपको वैसे ही मॉडल पेपर ही प्रोवाइड कराए जाएंगे। ठीक है, अपने पास में तो यही है, जो कोई देता हो दूसरा तो उनके पास से आप ले सकते हैं ना। ये अपने पास में सेट ए है, बी है, सी है, डी है, ई और ए, पूरा सॉल्यूशन के साथ, ऐसा नहीं एक से लगा के तेईस तक का, और पूरा समझाएंगे भी सही, ऐसा थोड़ी है, है ना। चलिए तो बढ़िया से शुरू करते हैं। लखनवी अंदाज किस व्यंग पर किया गया है? पतनशील नवाबों पर। दशानंद में समास है तो बहुब्रीहि समास। गंतों का क्या अर्थ है? पठार। प्रयोगवादी कवियों का विशेष ध्यान रहा है, प्रयोगवादी कवियों का विशेष ध्यान रहा है तो प्रयोगशीलता पर। उत्साह किसकी रचना है? उत्साह, उत्साह जो है निराला जी की रचना है। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहां से आप बढ़िया से कंप्लीट करना है आपको, है ना भैया। ये देखिए, डेडेडेस में क्रिया विशेषण से क्रिया होने की रीति का ज्ञान होता है। थोड़ा सा छोटा कर लेते तो यहां पर जाएगा रीतिवाचक, ये जाएगा रीति। अज्ञेय हिरोशिमा कविता रेलगाड़ी में बैठे बैठे लिखी, यह रेलगाड़ी। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के कवि हैं। करुण रस का स्थायी भाव, करुण रस का जो स्थायी भाव होता है वो होता है शोक। ईद का चांद होना एक प्रसिद्ध मुहावरा है, ईद का चांद होना। भूख ए टांग के आविष्कार के पीछे, अब यहां पर देख लीजिए ये गलत है, ये है ना, ये है आग के आविष्कार के पीछे। ठीक है, तो देखिए आग के आविष्कार के पीछे भूख और प्रकाश की आवश्यकता रही होगी। तो यहाँ पर हम लिख देते भूख और ठीक है। प्रसिद्ध जो स्मरणकार है वो कौन है आपके? प्रसिद्ध स्मरणकार कहा जाएगा महादेवी वर्मा, पहला जाएगा। महाभोज, महाभोज का मन्नू भंडारी। क्रियाकर्ता के अनुसार कृतवाच्य। धर्म चक्र घुमाने से पाप धुलते हैं।
सूरदास, सूरदास का जाएगा वात्सल्य सम्राट के, वात्सल्य रस के सम्राट माना जाता है इन्हें, ये आपका पांचवा जाएगा। और 24 मात्रा वाला छंद को हम कहते हैं दोहा छंद। ठीक है भैया, चलिए अब है एक वाक्य में उत्तर। माधुर्य गुण का एक उदाहरण दीजिए। तो देखिए माधुर्य गुण का उदाहरण क्या है, बिनु गोपाल बेरिन भई कुंजे। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आराम से, बिनु गोपाल बेरिन, अच्छे से समझो आप। देखो भैया जो बच्चा अच्छे समझेगा ना उसे ही समझ में आएगा, बाकी को कुछ पल्ले नहीं पड़नी जो स्किप स्किप कर करके भागेगा ना। भाई कुन कुंजे। क्रिया की विशेषता का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं क्रिया विशेषण। अज्ञेय ने जापान में हुए बम विस्फोट पर कौन सी कविता लिखी? हिरोशिमा। फसल किसके किस फसल किसके पानी का जादू है? देखो फसल जो है नदियों के। स्थायी भाव को जगाने वाले तथा उद्दीपित करने वाले कारक को क्या कहा जाते हैं? स्थायी भाव को क्या जगाने वाले कारक को क्या कहते हैं? विभाव। कहानी के कितने तत्व माने गए हैं? छह। हो गया सत्य असत्य है नहीं। आगे देखते हैं, भाववाच्य में क्रिया कर्म के अनुसार होती है, तो ये आपका असत्य रहेगा। दूसरा है, कुटिया में धर्म चक्र को देखकर लेखिका को लगा कि समस्त भारत में एक जैसी ही सोच है, तो ये आपका सत्य है। प्रहरी व्हील को घुमाने से पाप धुलते हैं, ये आपका असत्य है। नागार्जुन को दंतुरित मुस्कान बुरी लगती है, नागार्जुन जो है उनको दंतुरित मुस्कान बुरी लगती है, ये आपका असत्य है। जहाँ नायक नायिका के विरह का वर्णन हो वहाँ संयोग श्रृंगार होता है। अरे भैया नायक नायिका का विरह हो रहा है तो वियोग श्रृंगार है। मृदंग एक तरह का वाद्य यंत्र है, तो भैया सत्य है। ठीक है,
अब यहाँ से आप बढ़िया से कंप्लीट करिएगा। ये देखिए, सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को कैप्टन, लोग कैप्टन क्यों कहते थे? ठीक है, आग की खोज, ये देख लीजिए यहाँ से बढ़िया से। भदंत आनंद कौसल्यायन अथवा मन्नू भंडारी का साहित्यिक परिचय निम्नलिखित बिंदुओं पर देना है आपको। टस से मस ना होना, रंग भेद में भेद पड़ना, सॉरी रंग में भंग पड़ना। भोलानाथ अपने साथी बच्चों साथियों को देखकर सिसकना क्यों भूल जाता है? प्राकृतिक सौंदर्य में के अलौकिक।
आनंद में डूबी लेखिका को कौन सा दृश्य झंझोर गए? प्रगतिवाद के दो प्रमुख विशेषताएं लिखिएगा। रीतिकाल की उसको श्रृंगार काल जो कहा गया। जयशंकर प्रसाद अथवा तुलसीदास की काव्यगत विशेषता है। मर्यादा ना लही के माध्यम से मर्यादा ना रहने की बात कही जा रही है। इन कविताओं के आधार से निराला के काव्य की शिल्प की विशेषताएं बताइए। ये क्वेश्चन नंबर आपका चौदह है।
कि देश प्रेम के भाव से भरे कैप्टन चश्मे वाले के मन में देश पर बलिदान होने के प्रति सम्मान का भाव है। सुभाष चंद्र बोस के प्रति उनमें श्रद्धा का भाव है, इसलिए उनकी प्रतिमा पर चश्मा लगाता है और उनके मन में देश के प्रति फौजियों का जैसा ये भाव है, इसलिए लोग उन्हें कैप्टन कहते थे। ठीक है भैया, यहाँ से देख सकते हैं आप। बढ़िया से आप थोड़ा सा छोटा कर दो ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आसानी से। जी हो गया है, हो गया। आगे बढ़ते हैं। आग की खोज एक बहुत बड़ी चीज ही क्यों मानी जाती है? और ये इसका उत्तर। ये जो चैनल है केवल और केवल आपके लिए विशेष यहाँ पर मदद कर रहा है। ठीक है, हमारे टेंथ क्लास के बच्चे जो है और विशेषकर हमारे mp board के बच्चे बहुत ही शालीनता से हर पेपर को देते हैं, समझते हैं, जो चीजें बताते हैं उनको कवर भी करते हैं, वास्तव में ऐसा नहीं है। ठीक है, भदंत आनंद कौसल्यायन की रचनाएं, ये भाषा हो गई है, ये शैली, भाषा शैली हो गई। ठीक है, और बस भाषा शैली पूछी थी। और साहित्य में स्थान जिसमें पूछता है वो, अब ऐसे मैंने पहले पिछली वीडियो में इनका पूरा डिटेल भी आपको बता दिया है ना, जो पेपर में दिया गया आएगा वही बता रहे हैं ना। जैसे आपका क्वेश्चन नंबर ये आठ है ना, तो ये क्वेश्चन नंबर आठ में देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए दो रचनाएं पूछी इनकी, भाषा शैली और मन्नू भंडारी की भी। मन्नू भंडारी का देख लो भाषा शैली, तो ये हो गया है दो रचनाएं, भाषा ये शैली हो गई, ये हो चुका है। इसके बाद में ये अथवा है, हो गया। क्वेश्चन नंबर दस है ये, भोलानाथ अपने साथियों को देखकर सिसकना क्यों भूल जाता है। इसके बाद में ये अथवा,
हो गया। अगला है जयशंकर प्रसाद की काव्यगत विशेषताएं पर निम्नलिखित बिंदुओं पर लिखिए। एक तो दो रचनाएं पूछी उनकी, ठीक है, भाव पक्ष पूछा है, ठीक है भैया, बस केवल भाव पक्ष पूछा है। वैसे मैंने पूरा डिटेल इनका कवि परिचय आपको बता भी दिया है, चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। ये तुलसीदास जी की, तुलसीदास जी का भी भाव पक्ष बढ़िया से मैंने कहा ना, भुला दे डर कुछ अलग कर, मुझ पे भरोसा करिए, विश्वास करिए ना, ये नहीं कि उठा के नहीं चला है वीडियो बना दिया है मैंने, ऐसा नहीं है। मैं थोड़ा समझिए, ये अपनी ऑफलाइन कोचिंग का रिजल्ट है, इससे पहले साल का ये देख लीजिए आपको सामने, ठीक है। हर साल अपन प्रगति पर ही है, और अब की बार मैंने बोल दिया ना नब्बे पार, ठीक है। आप यदि चाहते हो कि हमें भी वास्तव में अच्छे नंबर मिले और हम अच्छी तरक्की करें तो उस चैनल के साथ आपको लगे तो जुड़ जाइएगा, वरना आप कहीं से भी पढ़ो पर पढ़ो, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह है, इसके अलावा अलग से पढ़ो, इसने मना किया है। ये क्वेश्चन नंबर चौदह है, यहाँ से अथवा, ये यहाँ पर पंद्रहवा है प्रश्न।